Hi, when it's math it must be Maths by Amiya. Welcome again to the world of Maths by Amiya. So हम लोग कर रहे हैं SSC चालीसा, जिसका ये 17वां अध्याय है। मैं आपसे बोलूँगा वीडियो को कीजिए पॉज और इस सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए। और इसका मैंने नाम दिया है लंका दहन। नाम से ही इंपॉर्टेंट है तो ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। आप इस वीडियो को कीजिए पॉज और इस क्वेश्चन को कीजिए सॉल्व। सो I hope आपने वीडियो को किया होगा पॉज और क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया होगा। लंका दहन का मतलब लंका में जाके तबाही मचाना। ज्योमेट्री में अगर कोई सबसे ज़्यादा तबाही मचाया है आज तक तो इसको हम लोग बोलते हैं VARIGNON प्रिंसिपल। VARIGNON एक मेरे अपने यादाश्त में कम से कम 8 या 9 बार एग्जाम्स में पूछा जा चुका है, चाहे वो अलग अलग एग्जाम्स को काउंट करे तो। VARIGNON है क्या कि अगर किस VARIGNON के बहुत सारे प्रिंसिपल आते हैं। हम लोग ज्योमेट्री में अगर बात करें किसी भी क्वाड्रेटर में अगर आप मिड पॉइंट को ज्वाइन कीजिएगा तो पहला क्वेश्चन पूछता है कि ये मिड पॉइंट जो PQRS बनता है ये कौन सा क्वाड्रेटर होता है, तो ये होता है पैरेललोग्राम। ये VARIGNON का पहला है कि मिड पॉइंट ज्वाइन करने से पैरेललोग्राम बनेगा, थेल्स थ्योरम का अगला स्टेप। दूसरा क्वेश्चन है कि अगर मैंने ABCD एक क्वाड्रेटर, कोई भी क्वाड्रेटर हो, कि मिड पॉइंट को ज्वाइन किया तो PQRS और ABCD का एरिया रेशियो क्या है, तो आपको दूसरा ये that is a parallelogram. दूसरा कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए था PQRS mid point से बना हुआ क्वाड्रेटर और कंप्लीट क्वाड्रेटर का एरिया रेशियो होता है हाफ, ये पता होना चाहिए। तीसरा क्वेश्चन पूछता है कि PQRS का पेरीमीटर किसके बराबर होगा, और ये हाफ भी आता है, that one is nothing but Thales theorem का एक्सटेंशन। तो पेरीमीटर ऑफ the PQRS बराबर होता है डायगोनल समेशन के, जो कि होता है AC plus BD। मतलब तीन कॉन्सेप्ट्स ने ज्योमेट्री की उड़ा दी हैं धज्जियां, क्योंकि सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछा हुआ है VARIGNON से, तो मुझको लगता है कि ये कॉन्सेप्ट आना चाहिए क्योंकि इसमें मैंने ट्रैपीजियम का भी कॉन्सेप्ट डाल दिया है। तो ये पूरी तरह लंका दहन है ज्योमेट्री का, अगर ज्योमेट्री लंका है तो। चलिए सारे कॉन्सेप्ट को मिलाते हैं, यूज करते हैं, फिगर बनाते हैं। मेरे पास ABCD एक पैरेललोग्राम है दिया हुआ है, जिसमें AB 10 दिया हुआ है, बहुत अच्छी बात है। CD मेरा 4 दिया है एंड ये दोनों क्या दिया है 5। तो हम लोग, बहुत लोग बोलते हैं इधर से इधर पैरेललोग्राम खींचो, उतना खींचने की जरूरत नहीं है। अगर आप खींचना चाहिए तो आप यहाँ से यहाँ पैरेललोग्राम खींचिए, इसको उठा के उधर डालिए। बेस्ट तरीका होता है कि एक नहीं दो परपेंडिकुलर डालते हैं, यहाँ हो जाता है 4 और ये आइसोसेलेस ट्रैपीजियम है तो दोनों साइड हमारी क्या हो जाएगी 3 3, और यहाँ बनता है राइट एंगल ट्रायंगल। 3 और 5 का पाइथागोरस ये जाएगा 4, तो मुझको मिल गई मेरी हाइट। एरिया निकालते हैं, एरिया ऑफ ABCD निकालते हैं, ये याद रखिएगा, area of ABCD is equal to half into sum of parallel sides into height. तो यहां से यहां कैंसिल हो गया, 28 is the area of trapezium निकला। बट मिड पॉइंट से बना हुआ क्वाड्रेटर का एरिया मेरे एक्चुअल क्वाड्रेटर से आधा होता है। अगर ये 28 है तो PQRS का एरिया होगा PQRS, जो मिड पॉइंट का कॉन्सेप्ट है by the Varignon of the Thales theorem half होता है, और आंसर हो जाता है 14 यूनिट स्क्वायर। बहुत इजी सा। तो ट्रैपीजियम का कॉन्सेप्ट को मिड पॉइंट में डाल के VARIGNON से मैंने मिलाया है, इसका मतलब मैंने हनुमान की पूंछ जो कि ट्रैपीजियम है, मैं VARIGNON का आग लगाया है और ज्योमेट्री की लंका दहन की है। तो प्लीज आपसे बोलता हूं वीडियो को कीजिए पॉज, रिवाइंड कीजिए। ट्रैपीजियम एरिया के साथ मैंने VARIGNON डाला है, यानी आइसोसेलेस ट्रैपीजियम है, बहुत इंपॉर्टेंट, और 3-4 कॉन्सेप्ट एक साथ डाला है।
पहला ट्रैपीजियम, दूसरा, तीसरा, चौथा, चार कॉन्सेप्ट तो आपको दिख रहे हैं। तो वीडियो को कीजिए पॉज, रिकॉर्ड कीजिए सारा का सारा और नोट कीजिए सारा का सारा कॉन्सेप्ट और दीजिए अपना बेस्ट। तो God bless you, happy learning and stay tuned, bye bye. And हम लोग मिलते हैं अध्याय 18 की तरफ से। बाय।